हाय दोस्तों, देखिए RO ARO का कल कट ऑफ आ गया ऑफिशियल, और उसके बाद एक शंका लोगों के मन में उत्पन्न हो गई है कि UPPCS प्रारंभिक परीक्षा जो दो, 2018 की हुई है उसके कट ऑफ में भी तो ये सब देखने को नहीं मिलेगा कि अलग अलग आ जाए, अर्थात एसडीएम का अलग कट ऑफ बन जाए, डिप्टी एसपी का अलग बन जाए, अन्य का अलग कट ऑफ बन जाए। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। RO और ARO में होने का कारण यह था कि पहली बात तो सब पदों की एलिजिबिलिटी अलग-अलग थी, ठीक है, इसलिए उनके पास रीजन था। दूसरा सबसे बड़ा जो कारण था वह यह था कि प्रत्येक बार जितनी बार भी परीक्षाएँ होती थी ARO की सीट फुल, फुल नहीं हो पाती थी और सभी खाली की खाली रह जाती थी, मैक्सिमम सीटें भरी नहीं जा पाती थी क्योंकि एलिजिबल कैंडिडेट्स नहीं मिलते थे। अर्थात जो एलिजिबिलिटी है ARO की शासन ने निर्धारित की है ओ लेवल या समकक्ष, वो नहीं हो पाती थी, या जिसके पास होती थी वो फॉर्म भरने की डेट के बाद की होती थी, तो काफी लोग लौटा दिए जाते थे फाइनल सिलेक्शन के बाद भी। इसके अलावा टाइपिंग में भी काफी लोग फेल हो जाते थे। तो इस बार पहले से ही अलग निकाल दिया रिजल्ट ARO का, ताकि लोग उसी में फोकस्ड हों, ARO में ही, और अभी से सारा जुगाड़ अपना किए रहें अगर उनके पास एलिजिबिलिटी है तो। अगर एलिजिबिलिटी नहीं है तो फिर वही होगा, फाइनली वो सब जो है वापस कर दिए जाएँगे। तो इस यही कारण रहा कि RO और ARO का अलग-अलग कट ऑफ बना और बहुत ज़्यादा ज़मीन आसमान का फर्क देखने को मिला। RO का 122 कट ऑफ चला गया और ARO का 80 या 82 के आसपास, ठीक। तो पीसीएस में ऐसा कुछ है नहीं, सभी पदों की एलिजिबिलिटी सेम है। ऐसा भी नहीं होता है कोई पद खाली रह जाता है, ठीक है, सारे पद लगभग लगभग भर लिए जाते हैं, ठीक है। मैक्सिमम कैंडिडेट्स बुलाए जाते हैं मेंस की परीक्षा देने के लिए, 20 गुना लगभग, ठीक है ना। तो ये उस वो प्रक्रिया अलग है। यहाँ पे RO का बस मेंस का एग्जाम होना है, इसके बाद फाइनल सिलेक्शन होना है, ठीक है ना। RO में और कोई बाधा ही नहीं है, RO का बस ये मेंस का एग्जाम होगा, उसके बाद फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, इंटरव्यू नहीं है। ARO में टाइपिंग है, और टाइपिंग आपकी मेंस परीक्षा, परीक्षा का जब रिजल्ट आएगा तो उसके बाद टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। तो कट ऑफ इसीलिए जो हम लोगों ने बताया था, कंबाइंड बताया था, RO और ARO का कंबाइंड बताया था कि 800 कुछ पदों के लिए अगर कट ऑफ जाती, कंबाइंड आती तो 110 112 हम लोग बता रहे थे, उससे भी कम ही जाती अगर देखा जाए तो, ठीक है, पदों की संख्या और जितने कैंडिडेट्स क्वालिफाई हुए हैं उसके हिसाब से। लेकिन चूँकि अलग-अलग कर दिया गया तो कट ऑफ बहुत ज़्यादा कम चलेगी ARO की, RO की बहुत ज़्यादा चली गई।
ठीक है, तो कट ऑफ का वहाँ पर कोई विश्लेषण करने का मतलब ही नहीं था, क्योंकि 82 वाला भी क्वालिफाई हुआ है और 122 वाला भी क्वालिफाई हुआ है, और 100 110 करने वाला या 120 कर, करने वाला सही वो कैंडिडेट्स क्वालिफाई नहीं हुआ है जो एलिजिबिलिटी नहीं रखता था एआरओ की। लेकिन पीसीएस के साथ ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, कंबाइंड रिजल्ट आएगा कुछ पदों को छोड़कर, जैसे जीआईसी लेक्चर वाला हो गया या फिर आपका एसीएफ वाला हो गया, तो वो कैंडिडेट्स पे डिपेंड करेगा कितने कैंडिडेट्स उसके लिए हैं एलिजिबल, उसके हिसाब से उसका कट ऑफ भी आएगा। ठीक है, लेकिन जो सामान्य पद हैं सबके लिए हैं, उसकी कट ऑफ जो विश्लेषण है हम लोगों का 86 से 88 के मध्य वही रहने की संभावना है, और उतना जिसका है वो तैयारी करते रहें। रिजल्ट बन रहा है, बहुत जल्द आ जाएगा उसका रिजल्ट। ठीक है, प्रारंभिक परीक्षा का वन मंथ के अंदर देने की बात कही गई है, दे देंगे। हमारी मुख्य परीक्षा की क्लास चल रही है, आप लोग जुड़ना चाहें तो जुड़ सकते हैं। इस बार मेंस के फॉर्म फिलअप करने में काफ़ी नई चीज़ें आ गई हैं, ऐड कर दी गई हैं, फालतू फालतू की इंफॉर्मेशन मांग ली गई, लेकिन फॉर्म आपको भरना है, फिलअप करना है। जिसके पास प्रोविजनल सर्टिफिकेट नहीं है, फॉर्म की डेट तक नहीं मिल सकता है, वो लोग अपना फाइनल ईयर का रिजल्ट लगा दें फॉर्म में, फा, फाइनल जब फॉर्म आप सबमिट करेंगे उसमें, ठीक है, वो चल जाएगा। इंटरव्यू के समय आप प्रोविजनल तैयार रखिएगा। बाकी क्या प्रॉब्लम आ रही थी, काफ़ी लोग कह रहे थे कि जैसे बीटेक किया हुआ है तो सत्ताईस अट्ठाईस सब्जेक्ट पढ़-, पढ़ना पड़ता है, तो उन सब्जेक्ट्स के नाम डालना नहीं, ऐसा कुछ नहीं करना है आपको। केवल जो ट्रेड से आपने किया है, जैसे आपने मैकेनिकल ट्रेड से किया है तो वो ट्रेड बस आपको डालना है सब्जेक्ट में। बाकी आपके माताजी और पिताजी का जन्म स्थान पूछा गया है तो आप उस शहर का नाम लिख दीजिए या जिले का नाम लिख दीजिए, उतना बहुत है। इलाहाबाद, इलाहाबाद में है तो इलाहाबाद, लखनऊ है लखनऊ, मतलब इस ढंग से लिख सकते हैं। जिनकी ट्रांजैक्शन आईडी नहीं है, नहीं मिल रही है, वो बायां साइड दिया हुआ है अपडेट ट्रांजैक्शन आईडी, वहां पर डिटेल्स डाल करके अपनी ट्रांजैक्शन आईडी वहां देख सकते हैं। भले आपका सिम जो मोबाइल पुराना था जिससे आपने फॉर्म भरा था वो मोबाइल हो या ना हो, उस मोबाइल नंबर को केवल वहां पे डालना है आपको, वो ट्रांजैक्शन आईडी आपका दे देगा। सबसे पहले आप कन्वेंशनल फॉर्म भरेंगे, उसके बाद फी पे करेंगे, उसके बाद फाइनल फॉर्म डाउनलोड करेंगे जो ऑफलाइन आपको जमा करना है। तो ऑफलाइन भर के, भर करके लिफाफे में आपको जमा करना है। 28 तारीख लास्ट डेट है जमा करने की, फी पेमेंट की लास्ट डेट 18 तारीख है।
और परीक्षा का जो सेंटर है मात्र लखनऊ में है और कहीं नहीं सेंटर दिया गया। इलाहाबाद में रहता, लेकिन इलाहाबाद में कुंभ मेला होने की वजह से भीड़ भाड़ का डर है, ठीक है, असुविधा हो सकती है, प्रशासन उपलब्ध नहीं करा पा रहा है, तो इसलिए लखनऊ में ही पूरी परीक्षा रखी गई है। तो दोस्तों और कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा, फ़ोन मैं रिसीव नहीं कर पा रहा हूँ खुद की व्यस्तता की वजह से, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा कमेंट अगर कोई बहुत ज़रूरी बात होगी तो, नहीं तो सब कुछ तो हमने हमारे ख्याल से बता दिया है आप लोगों को। ऑल the best सबको।